Hello, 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 hello everyone. Welcome back to your channel. So in this video we'll be uh, covering the most important uh, days and themes of May 2021. हमने जून 2021 का कर लिया था और 2020 के हमने सारे themes and days कर चुके हैं important वाले। तो अब हम करेंगे may month का, ठीक है। और ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है DAYS ANDthemes, क्योंकि हर एग्ज़ाम में और, अ, एमएनएस में तो स्पेशली हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है DAYS ANDthemes से। So without wasting your time, let's start our today's video.
So now let's start with our, uh, May, uh, days and themes, and इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे may फर्स्ट का। may फर्स्ट में हम पढ़ते हैं international, international labour day. International labour day को देखो कैसे याद कर सकते हो कि हमारी समर वेकेशन चली, may month है, ठीक है, गर्मियों की छुट्टी पड़ी और हमें एक भी दिन, अ, मम्मी ने रेस्ट करने नहीं दिया। फर्स्ट डे ही, हमारी छुट्टी का फर्स्ट डे ही था कि मम्मी ने हमसे बहुत सारे काम कराने शुरू कर दिए, जैसे कि अपना कबर्ड साफ़ कर लो, अपने बुक्स, अ, सही से रखो पूरे अरेंज करके, अ, ठीक है, अ, सब्ज़ी ले आओ, दूध ले आओ, है ना। तो एक दिन भी छुट्टी के हुए नहीं थे कि फर्स्ट डे ही छुट्टी, अ, के दिन ही हमसे बहुत ज़्यादा लेबर जैसा काम कराया। जैसे लेबर पूरे दिन, अ, बिजी रहता है ना काम में, वैसे ही हमसे पूरे दिन कुछ ना कुछ काम करवाती रही कौन, मम्मी, है ना। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो कि may फर्स्ट, may फर्स्ट कैसे याद रखोगे, अ, गर्मियों की छुट्टी से, ठीक है। इसमें जून मत करके आ जाना गलती से कि मई, अ, लाइक जून वन को इंटरनेशनल लेबर डे होता है, मई याद रखना है। मई, अ, फर्स्ट में ऐसे याद रखोगे कि गर्मियों की छुट्टी पड़ी है और एक भी दिन हमें फ्री नहीं हुआ था, अ, कि फर्स्ट, अ, डे हमसे क्या कराने लगी मम्मी, काम करवाने लगी। ओके, अब पढ़ेंगे हम मई थ्री का। तो थर्ड मई को क्या बनाते हैं, थर्ड मई को बनाते हैं हम प्रेस फ्रीडम डे, राइट। अब थ्री से याद आता है तीन, और तीन से क्या याद आता है, गांधी जी के तीन बंदर। गांधी जी के तीन बंदर क्या बोलते थे, बुरा ना देखो, बुरा ना सुनो, बुरा ना बोलो, है ना। लेकिन प्रेस फ्रीडम डे में इसका उल्टा हो जाएगा, बुरा देखना भी है, सुनना भी है और लोगों तक वो बुरा पहुंचाना भी है। इसका मतलब क्या है, जैसे कि कहीं पे बुरा हुआ तो देखो, सुनो, ठीक है, और उसको लोगों तक पहुंचाओ कि ऐसे ऐसे गलत चीज़ें हुई हैं, हमें नहीं करना चाहिए, है ना। तो प्रेस फ्रीडम डे, अ, प्रेस का काम क्या होता है, यही काम होता है, लोगों तक, अ, सच्चाई पहुंचानी, है ना, अ, जो गलत काम हो रहे हैं देश में वो पहुंचाना लोगों तक, है ना। तो हम, अ, तीन बंदर से याद रखेंगे कि बुरा हमें, अ, देखने की भी फ्रीडम है, सुनने की भी फ्रीडम है, लोगों तक पहुंचाने की भी फ्रीडम है, ठीक है। तो प्रेस फ्रीडम डे ऐसे याद रख सकते हो।
अब है मई फोर, ठीक है, तो फोर्थ मई को क्या बनाते हैं? फोर्थ मई को बनाते हैं कोल माइनर्स डे, फिर बनाते हैं फायर फाइटर्स डे, और फिर बनाते हैं वर्ल्ड अस्थमा डे। तो अस्थमा डे याद करना है आपको सिर्फ, बाकी दो इतने इम्पोर्टेंट नहीं है। तो अब देखो ये कैसे याद करोगे, मई फोर, ठीक है, फोर को आप, अ, रिलेट कर सकते हो फोर को फायर से, फोर को रिलेट करना है फायर से, ठीक है। आग लगी है, कहाँ लगी है आग? कोल माइंस में। कहाँ लगी है आग? कोल माइंस में, ठीक है। और उसको कौन बुझाएगा? जो भी बुझाएगा उसको हम क्या बोलेंगे? अ, फाइटर बोलेंगे, क्योंकि ये फायर के साथ क्या है, लड़ रहा है, फाइट कर रहा है, उसको बुझा रहा है। तो फोर से आपको याद रखना है फायर, और फायर कहाँ लगी है? कोल माइन में लगी है, ठीक है। कोल माइंस में आग लग गई, अब उसको कौन बुझाएगा? जो भी बुझाएगा उसको हम क्या बोलेंगे? फाइटर बोलेंगे। कैसा फाइटर? फायर फाइटर, है ना। तो फायर फाइटर हो गया, है ना। अब देखो अगर वो गलती से धुआँ बार बार किसी इंसान में घुस, अ, जाए तो उसको क्या हो सकता है? अस्थमा की प्रॉब्लम हो सकती है, है ना। तो इससे आपको याद हो जाएगा वर्ल्ड अस्थमा डे। तो फोर को फायर से रिलेट करना, आग कहाँ लगी? माइंस में लगी, ठीक है। कैसे माइंस में? कोल माइंस में। अब उस आग को कौन बुझाएगा? कोई फाइटर ही बुझाएगा, क्योंकि आग से लड़ेगा ना वो वहाँ पे, तो उसको हम क्या बोलेंगे? फायर फाइटर, है ना। अगर वो गलती से आग किसी के अंदर घुस गई, घुस गई का मतलब क्या है? उसका धुआँ, ठीक है, किसी के अंदर कंटिन्यूसली गया वो धुआँ, तो उसको क्या हो जाएगी? अस्थमा की प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आपका अस्थमा डे, अ, मई फोर को आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब, अ, जो अस्थमा डे है ना, उसकी आपको थीम भी पता होनी चाहिए क्योंकि इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो, अ, थीम आप ऐसे याद करोगे, अनकवरिंग अस्थमा मिसकंसेप्शन। अच्छा, यहाँ पे मुझे एक और चीज़ यहाँ पे आपको बतानी है, अ, कि जो अस्थमा डे होता है ना, अ, वो मई का जो फर्स्ट ट्यूसडे आता है ना, may month में जो फर्स्ट ट्यूसडे आता है तब सेलिब्रेट होता है। और इस बार मई का जो फर्स्ट ट्यूसडे है वो फोर्थ मई को आया था, इसलिए हमने फोर्थ मई को अस्थमा डे बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट आप लर्न करोगे मई एट को। मई एट को दो, अ, दिन आते हैं, एक तो world thalassemia day, world thalassemia day और world red cross day, red cross day याद करोगे, ठीक है। अब देखो इसको कैसे लर्न करोगे। अ, जो, अ, क्रॉस पढ़ा है ना हमने, रेड क्रॉस डे, तो क्रॉस ऐसे बना लो, इसको ज्वाइन करो। इसको अगर आप ज्वाइन करोगे, एक सेकेंड स्क्रीन में क्या हो गया, हाँ, तो इसको अगर आप ऐसे ही क्रॉस बनाओगे और इसको ऐसे ज्वाइन करोगे तो कुछ एट की तरह दिखेगा, राइट। तो मई एट को आप ऐसे याद कर सकते हो, world red cross day. Cross ऐसे ही करते हैं और उसके बाद इसको जोड़ लो तो ये आठ की तरह बन जाएगा। तो मई एट को हो जाएगा आपका world red cross day. Theme थी इसकी unstoppable. World red cross day की थीम थी अनस्टॉपेबल, ठीक है। मुझे आप कमेंट सेक्शन में ये बताओगे कि वर्ल्ड रेड क्रॉस डे क्यों सेलिब्रेट होता है। तो जो भी वीडियो पूरी देख रहा है वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वर्ल्ड रेड क्रॉस डे क्यों हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे मई ट्वेल्व को। तो ट्वेल्थ मई को क्या बनाते हैं? ट्वेल्थ मई को बनाते हैं हम international what? International nurse day, nurses day, ठीक है। ये तो आप सबको पता ही होना चाहिए। ट्वेल्थ मई को बनाते हैं इंटरनेशनल नर्सेज डे। अब देखो थीम पढ़ने से पहले हम आ, कैसे याद करेंगे। देखो चोट लगने पे हम नर्स पे जाते हैं और वो हमें इतना डांटती है ना, कई कई नर्स होती है ना जो बहुत स्ट्रिक्ट होती हैं, डॉक्टर्स भी होते हैं वैसे तो बहुत सारे स्ट्रिक्ट, बट जो नर्सेस होती है कुछ कुछ काफ़ी खड़ूस टाइप होती हैं, कुछ, हाँ सारी नहीं। तो वो मतलब इतना डांट देती है कि हमारी जो शक्ल पे होता है ना बारह बज जाता है। इतना जब हम पे चोट लगती है ना तब हमारी शक्ल पे बारह नहीं बजते, लेकिन जब हम उनके पास जाते हैं ना तब शक्ल में बारह बज जाती है, इतनी डांटती हैं वो, है ना। तो उस बारह बजने को आप इस ट्वेल्व से याद कर सकते हैं कि हम इंटरनेशनल नर्सेस डे ट्वेल्व मई को मनाते हैं। चोट लगने पे नर्सेस के पास जाती है, वो इतना डांटती हैं कि हमारी शक्ल पे बारह बज जाता है, ठीक है, डर के मारे। तो मई ट्वेल्व आप ऐसे याद कर सकते हो। इंटरनेशनल नर्सेस डे की थीम है a voice to lead, a vision for future health care. और आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताना है कि इंटरनेशनल नर्सेस डे हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो इसकी थीम थी a voice to lead, a vision for future health care. Okay, अब पढ़ेंगे हम सोलह मई का। किसका पढ़ेंगे? सोलह मई। देखो मई सिक्सटीन को क्या बनाते हैं हम? National dengue day.
तो इसको कैसे याद करोगे? पंद्रह साल के हम नॉर्मली कौन से क्लास में होते हैं? टेंथ में, राइट। सोलह साल के हम जाते हैं एलेवेंथ में। तो एक बार टेंथ कंप्लीट हो जाती है ना, एलेवेंथ में हम आपको, हम अपने आप को इतना बड़ा समझ लेते हैं कि हम बहुत बड़े हो गए, अब हम बच्चे नहीं रहे हैं, है ना, क्योंकि स्ट्रीम मिलने लगती है। और फिर हम टेंथ तक तो नॉर्मली बहुत रेयरली कोई बच्चे होते हैं जो कोचिंग वगैरह जाते हैं, ट्यूशन में जाते हैं ना। लेकिन एलेवेंथ में क्या होता है, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं, है ना, या तो आई I T के लिए या फिर जे ई के लिए या फिर नीट के लिए, या फिर हो सकता है अपनी एलेवेंथ में अच्छे स्कोर करने के लिए हम कोचिंग वगैरह बड़े बड़े ज्वाइन कर लेते हैं। तो हम आ, क्या करते हैं, खुद को बहुत ज़्यादा बड़े समझने लगते हैं अपने आप को, है ना। टेंथ तक थोड़े बच्चे समझते हैं और एलेवेंथ के बाद हम अपने आप को बहुत बड़े समझने लगते हैं और यहाँ वहाँ घूमने लग जाते हैं बिना पेरेंट्स के परमिशन के, ठीक है। वो मना भी करेंगे फिर भी हम घूमने लग जाएंगे, वो बोलेंगे कि घर में जल्दी आ जाओ रात को, फिर भी हम फ्रेंड्स के चक्कर में रात तक घूमेंगे, है ना। तो जब रात तक घूमेंगे तो हमें क्या होगा, मच्छर काट लेगा, है ना, तो उससे हमें क्या हो जाएगा, डेंगू हो जाएगा। तो ऐसे आप कर सकते हो कि सोलह साल में हम टेंथ में आ, मतलब एलेवेंथ में होते हैं और हम बड़े हो जाते हैं एंड फिर यहाँ वहाँ घूमते एंड रात को भी जल्दी नहीं आते हैं फ्रेंड्स के चक्कर में, और फिर हमें मच्छर काट लेते हैं और फिर हमें डेंगू हो गया, है ना। तो मई सिक्सटीन को आप कुछ ऐसे रिलेट कर सकते हो। अब पढ़ेंगे हम मई सेवनटीन का, राइट। अब मई सेवनटीन का एग्जैक्ट पढ़ने से पहले मैं एक चीज़ बताऊंगी। मई सेवनटीन से लेकर मई ट्वेंटी थ्री तक इस वीक में पूरा क्या चलता है, UN global road safety safety week. तो मई सेवनटीन से लेकर तेईस तक क्या चलता है, UN global road safety week, ठीक है। अब देखो इसको कैसे लर्न करना है। सबसे पहले हम मई सेवन सेवनटीन को क्या बोलते हैं, सत्रह, सत्रह मतलब खतरा, है ना। तो सत्रह मतलब हो जाएगा आपके लिए खतरा, डेंजर। एंड डेंजरस कहाँ पे होगा, डेंजरस नहीं सॉरी, डेंजर कहाँ पे होगा, जब आप रोड पे जाते हो कितना सारा खतरा होता है ना, एक्सीडेंट ना हो जाए, है ना, बहुत सारा खतरा होता है, है ना। तो मई सत्रह से हो जाएगा सत्रह फॉर खतरा, एंड खतरा कहाँ पे है, रोड पे, ठीक है। तो ऐसे करके आप कुछ रिलेट कर सकते हो। और आ, जो ये UN global road safety week था, इसकी थीम थी streets for life hashtag love love thirty, ठीक है। तो UN global road safety week बनाते हैं हम मई सत्रह से लेकर तेईस तक। इसकी थीम थी streets for S T R R S T R double E T S, streets for life hashtag love thirty, ये था इसका थीम। और मैंने कैसे बोला लर्न करने के लिए, सेवनटीन is for सत्रह एंड सत्रह is for खतरा, एंड खतरा कहाँ पे होगा, रोड पे, ठीक है। उसके बाद सत्रह मई को ही बहुत सारे आ, बाकी डेज भी बनाते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, World telecommunication and information society day. तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैंने बता दिया world telecommunication and information society day. And May 17 को ही वर्ल्ड हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन डे भी मनाते हैं, ठीक है। हाइपरटेंशन किसे बोलते हैं? हाई बीपी को, राइट। वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे। अब देखो इसको कैसे याद कर सकते हो, हाइपरटेंशन, अब ऑब्वियसली बात है जब बीपी की प्रॉब्लम होगी तो हमारी बॉडी के लिए खतरा ही तो होगी, तो सत-, 17 इस पर खतरा, एंड बीपी भी क्या है, खतरे की, अ, ख-, खतरे का ही, अ, एक बोल सकते हैं हम, अ, साइन है, है ना। तो ऐसे करके आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है। अब पढ़ेंगे हम 21 मई का, मई 21 इस दिन बनाता है इंटरनेशनल टी डे। मैं सिर्फ टी लिख रही हूँ, ठीक है। International tea day, national anti terrorism, national anti terrorism day, और एक बनाते हैं national endangered, endangered species day. अब देखो इसको कैसे लर्न करना है। टी डे तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, अ, पर मई से हम पढ़ रहे हैं अभी 21 तारीख का, तो साथ में एक साथ पढ़ लेते हैं। 21 मई को इंटरनेशनल टी डे बनाते हैं, नेशनल एंटी टेररिज्म डे बनाते हैं और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे। अब देखो, अ, ये जो नेशनल, अ, इंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे है ना, अ, ये मई 21 को ही हमेशा नहीं बनाते हैं, ये जो मई का थर्ड फ्राइडे होता है ना उस दिन बनाते हैं, ठीक है। तो इस बार, अ, 21 मई को थर्ड फ्राइडे पड़ रहा था, तो इसलिए हमने नेशनल इंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे 21 मई को बनाया, ठीक है। अब देखो इसको कैसे याद करना है, 21 से आपको याद आता है 21 साल। तो जो बॉयज़ होते हैं ना उनकी शादी की उम्र कब होती है, जब वो 21 साल के हो जाते हैं ना। तो मान लो कोई लड़का है, अब उसकी हम शादी करा रहे हैं, ठीक है, जो भी लड़का अभी यहाँ पे देख रहा है हम उसी की शादी करा रहे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं। तो वो 21 साल का अगर हो गया, हम उसकी शादी करा रहे हैं, तो, अ, कार्ड छपेंगे, ठीक है। कार्ड में हम क्या करेंगे, बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं, कोई गणेश जी बनाते हैं, अलग-अलग डिज़ाइन होते हैं। हमने क्या करा, जो भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ थी ना उनकी पिक्चर लगा दी उसके कार्ड पे, जो शादी का कार्ड होता है ना, इनविटेशन कार्ड, उस पर इंडेंजर्ड स्पीशीज़ की पिक्चर लगा दी, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, जब शादी होगी तो, अ, सबको क्या होता है, सबसे पहले चाय देनी होती है, तो चाय देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, हम, अ, कुछ ऐसा इंतज़ाम करेंगे कि वहाँ पे एंटी टेररिज्म, टेररिज्म एक्टिविटी जो है वो बिल्कुल भी ना हो, है ना, मतलब कि वहाँ पे गुंडे वुंडे ना आए और शादी ख़राब ना करे, ठीक है।
तो कैसे याद करेंगे, मई इक्कीस, इक्कीस में इक्कीस साल का लड़का हो गया, उसकी हम शादी करा रहे हैं, ठीक है। शादी कराने से पहले आ, मतलब कार्ड छपते हैं। कार्ड में हमने क्या करा, आ, जो इंडेंजर स्पीशीज़ थी आ, उसकी फ़ोटो चिपका दी, है ना, डिज़ाइन के लिए, ठीक है। उसके बाद हम जब शादी शुरू हुई, सबसे पहले ऑब्वियसली बात है सबको चाय चाहिए होती है, तो हमने चाय पिला दी। चाय का अच्छे से हमने पूरी अरेंजमेंट करी है, ठीक है। उसके बाद हमने जो एंटी टेररिज्म एक्टिविटी होती है उसकी भी पूरी फैसिलिटी प्रोवाइड करी है, ताकि वहाँ पे कोई गुंडे वगैरह ना आए और शादी ख़राब ना करें। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो, ओके। नेक्स्ट है मई ट्वेंटी फोर, एक second, twenty fourth May, twenty fourth May important है क्योंकि इस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं Commonwealth day. Commonwealth day बनाते हैं, ठीक है। और इस बार की थीम थी, सब लिख लो, मे बी आ भी सकता है ये, delivering, delivering a common future, connecting, innovating, transforming. तो इसकी थीम पढ़ लो, कॉमनवेल्थ डे बनाते हैं हम 24 मई को। थीम है delivering a common future, connecting, in, innovating and transforming, ठीक है। ये इसकी थीम है एंड इसकी कोई ट्रिक नहीं है। अगर आपके पास कोई ट्रिक है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। लास्ट टाइम मैंने एक ट्रिक पूछी थी तो एक दो मेंबर ने मुझे ट्रिक लिख के भी दी थी एंड काफ़ी अच्छी थी, तो आप ट्वेंटी फोर मई का भी बना सकते हैं। नेक्स्ट चलेंगे हम मई थर्टी फर्स्ट। मई थर्टी फर्स्ट को बनाते हैं हम एंटी टोबैको डे। अब ये कैसे याद करोगे, देखो सबसे पहले इसकी थीम पढ़ लो क्योंकि इंपॉर्टेंट डे है। कमिट टू क्विट, क्या है? Commit to, commit to quit, ठीक है। अब देखो ये कैसे याद करोगे, आ, पूरा मंथ चला गया, ठीक है। अब आप आ, जैसे नेक्स्ट मंथ सोचते हो ना कि आ, जैसे न्यू ईयर में कुछ ना कुछ आ, सोचते हो कि हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, है ना। तो अब आ, पूरा मई ख़त्म हो गया है, तो आप लास्ट मई को, थर्टी फर्स्ट मई को ये आ, आ, सोच रहे हो कि जो जून आएगा मैं आ, उससे टोबैको कंज्यूम नहीं करूँगा, ठीक है। तो मई थर्टी फर्स्ट के हो जाएगा आपका एंटी टोबैको डे, क्योंकि उसी दिन आपने क्या सोचा कि मैं अब से लाइक टोबैको कंज्यूम नहीं करूँगा, है ना। तो कमिट टू क्विट इसकी थीम हो जाएगी। तो ऐसा करके आप कुछ रिलेट कर सकते हो, ठीक है।
सो, आज के लिए वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। एंड uh, मुझे आप कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि मुझे नेक्स्ट वीडियो किसके ऊपर लानी होगी। एक मुझे फोक डांसेस के ऊपर आ रहा है और फोक डांसेस के लिए मैंने देखे हैं बहुत सारे कमेंट्स होते हैं, तो उसके ऊपर मैं कोशिश करूँगी वीडियो लाने के लिए। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि किस में मुझे वीडियो लानी चाहिए। मुझे उनमें से जो इम्पॉर्टेंट लगेंगे टॉपिक मैं उस पर पहले वीडियो लाऊंगी, ठीक है। So thank you so much and video को शेयर करना मत भूलना। एंड अगर आप चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल को। So thank you.